अगर कानूनी वापसी हो जाए तो सरकार का क्या घट जाएगा? हम तो हित अपना चाहता नहीं, हम तो नुकसान में जाने चाह। अमित शाह और नरेंद्र मोदी, इन्होंने सब पर बिल्कुल अपनी एक छाप छोड़ रखी। दो कदम दो कदम सरकार पीछे हटे, हम ढाई कदम हट जाएंगे।
दिल्ली के तमाम दरवाज़ों पर किसान आंदोलन लगातार बड़ा होता जा रहा है, आंदोलन बड़ा रुख अख्तियार करता जा रहा है। इस पर ज़्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ आज एक बहुत खास मेहमान मौजूद हैं, भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय अध्यक्ष नरेश टिकैत जी। नरेश टिकैत जी, ये बताइए, आज सरकार के साथ बात हुई है किसानों के नेताओं की, इस पर क्या आपको लगता है क्या फैसला आने वाला है और आगे की रणनीति क्या रहेगी?
अरे एक तो बताओ, हमारे तो चालीस आदमी जा रहे हैं वहाँ, अगर सरकार बातचीत चाह करनी तो हो जाएगी, उसमें तो कोई बात नहीं। अगर सरकार जिद्दी रवैया वही पहले वाली बात रखी तो नई बात बढ़ने की क्या करे।
सरकार कह रही है कि वो प्रस्ताव दे रही है आपको, उसमें संशोधन की बात की जा रही है कानूनों में, लेकिन किसान नेता कह रहे हैं, आप भी कह रहे हैं लगातार कि कानून जब तक वापस नहीं होंगे आप पीछे नहीं हटेंगे। प्रस्ताव से बात बन सकती है, संशोधन अगर सरकार करती है उससे बात बनने का कोई।
अगर कानूनी वापसी हो जाए तो सरकार का क्या घट जाएगा? सरकार का हमें बताओ, हम, हम वो सरकार का घट क्या जाएगा, हम उसकी भरपाई करेंगे। सरकार का अगर कुछ घटता हो इसमें तो हम उसकी भरपाई करेंगे। हम
सर, सरकार कह रही है कि किसानों के हित के लिए ये कानून है, इसमें किसानों का हित छिपा हुआ है।
हम तो हित अपना चाहता नहीं, हम तो नुकसान में जाने चाह।
आंदोलन को एक महीने से ऊपर बीत चुका है, लेकिन सरकार और किसानों के बीच एक डेडलॉक की स्थिति पैदा हो चुकी है, ना इधर से बात आगे बढ़ रही है ना उधर से आगे बात बढ़ रही है। तो इस पर आप क्या समझते हैं आगे की क्या फिर?
नहीं, हम तो हमारी तरफ तो, तो रास्ते खुले हुए हैं। अगर सरकार अपनी हठधर्मी छोड़ दे, सरकार तो नहीं चाह रही थारे सामने कोई बोल ना थारा तो एक छत्र राज हो जा, तो एक छत्र तो राज नहीं होने का। आज़ाद भारत है, इसमें एक छत्र नहीं राज होने का। सम्मान करें हम प्रधानमंत्री जी का, हम नहीं बात है हम हमारी कोई वो है हम उनकी बेइज्जती करें, हम उनकी उन्हें गाली दें, नहीं, ऐसी नहीं कोई बात है। किसानों के मुँह ते कभी भी कोई अपशब्द निकलता प्रधानमंत्री जी के, उसमें वे हमारे हर तरह से हमारा शोषण चाह रहे करना, हर तरह से हमारी तौहीन करना चाह रहे, समझते नहीं हम। उन्होंने एक किसी मीडिया के माध्यम से पता नहीं उन्हें क्या लालच दिया, इस तरह का वो फैला ये तो किसान इस तरह के वे है, इस तरह के वो है, ये तो किसान अय्याश हो गया। हमें शर्म आवे इस बात की, कहते हमें बहुत बहुत शर्म आई हमें इस बात की, हमें हमारी तौहीन करी गई।
क्योंकि आपने इस चीज़ का जिक्र किया, हर आंदोलन में कहीं ना कहीं कुछ असामाजिक तत्व जो है देखने को मिल जाते हैं। सर, अभी कल ही एक वीडियो भी काफ़ी वायरल हुआ, सोशल मीडिया पर भी पहुंचा, जहां कुछ किसान एक जियो के टावर को तोड़ते हुए दिखे और तमाम ऐसी चीज़ें भी देखने को मिलती हैं सर सामने। इस पर क्या कहते हैं सर?
नहीं, जियो का टावर हमें तो नहीं पता, हमारे वहाँ तो सब चालू है। ऐसा कोई एक ही आदमी कहीं कुछ गलती कर रहा तो पूरा पूरा जनसमूह थोड़ा ही उसमें वो आ जाएगा। गलत कर रहे हैं, मैं इस तरह की बात कर रहे हैं। टावर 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 गलत है उनका, हम तो हमने देखा है टीवी में वो इस तरह की बात गलत है। टावर क्यों तोड़े भाई? टावर तो राष्ट्रीय संपत्ति है हमारी।
इससे सर सरकार को भी बोलने का मौका मिल जाता है। हालांकि मेरा अगला सवाल यह है कि सर अगर यह बात नहीं बनती है, लगातार वार्ताएं की जा रही हैं, लेकिन वार्ताओं से निकल कर कुछ क्यों नहीं सामने आ रहा है? काफ़ी लोग ये जानना चाहते हैं, अगर बात हो रही है, टेबल पर बैठ के बात की जा रही है, तो उसका हल क्यों नहीं आ रहा है सर?
राजनाथ जी को लोए हम ही बता देंगे इस इस समस्या का समाधान की बात। राजनाथ जी को लो, लाल कृष्ण आडवाणी जी है उन्हें भी लो, उन्हें तजर्बा है, बुजुर्ग आदमी, किसान भी कहीं ना कहीं मानने हैं उनकी बात। हम भी, हमारा भी पारिवारिक ही मामला है, हम राजनाथ जी का हम सम्मान करें खूब। राजनाथ जी की चल नहीं रहे, उनके मन में एक चीज़ है किसानों के साथ में अन्याय हो रहा।
सर, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने भी यही बात कही है, उनका भी कहना है कि ये कानून जो है ये किसानों के लिए ही बनाए गए हैं, उनके हित हैं इसमें। राजनाथ सिंह जी ने ये बात कही है सर।
वे दबावट में कर रहे काम, वे दबाव में काम कर रहे, उन्हें उन्हें खुल कर नहीं बोलना नहीं जा रहा। वे एक उन्होंने एक पिंजरे का तोता बना रखा इन दो अध्यम उन्हें, ये अमित शाह और नरेंद्र मोदी, इन्होंने सब पर बिल्कुल अपनी एक छाप छोड़ रखी। हमारे सांसद है, बहुत बहुत सांसद है, सम्मानित है। हम किसी सांसद की हम बुराई नहीं करते, हमारे भी सांसद है, वैसे बागपत के भी है, मुजफ्फरनगर के भी, हम किसी, किसी की कुछ नहीं, हम बिल्कुल वहाँ की वही बात है। पर ये दो दो मतलब बात हटावे, बात ये ये कई कुले और बातचीत चलावे और सरकार के फायदे की रह जाएगी बात।
सर ये चीज़ और जानना चाहता था, आप एक बड़े, आप एक, आप सर एक बड़े किसान नेता हैं, तो काफ़ी किसान भी ये बात जानना चाहते हैं और देश के तमाम लोग भी ये बात जानना चाहते हैं कि आप जब सरकार के साथ मीटिंग करते हैं, क्योंकि मीटिंग कुछ ही लोग करते हैं, चुनिंदा लोग सरकार के साथ बैठते हैं, जब ऑन टेबल बात होती है तो सरकार आपकी बात सुनती है या सिर्फ प्रस्ताव देती है जिस पर आप लोगों को बात करनी आगे होनी होती है? सर
नहीं, सरकार की कथनी में और करने में फ़र्क हो रहा। सरकार सही मूड में नहीं आ रही, उस दिन सही मूड में आ जाएगी, फैसला हो जाएगा। हम भी, हमने आज एक और नया वो रखा, दो कदम दो कदम सरकार पीछे हटे, हम ढाई कदम हट जाएंगे।
सर इसके पीछे तो तर्क सरकार ये दे सकती है कि सरकार ने कानूनों में संशोधन की बात की है, लचर रवैया अपनाया है, लेकिन किसान अभी भी अपनी उन्हीं मांगों पर डटे हुए हैं।
अच्छा एक तो बताओ जी, हमें इसमें खेती में नुकसान है, हम क्या करें? हम इसे छोड़ देगा खेती को, हमें सरकार की इसमें फायदा नहीं लग रहा।
सरकार की इस उसमें इस बिल में फायदा नहीं लग रहा, हमने इसका विरोध नहीं करा।
तो ये थे हमारे साथ भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय अध्यक्ष naresh tikait जी, जिनसे हमने बात की और जानने की कोशिश की कि आखिर ये जो तकरार सरकार और किसानों के बीच चल रही है ये कब तक जारी रहने वाली है। कैमरामैन सरताज के साथ मैं काविन चौहान, News World India.